हेलो एवरीवन, सब लोगों का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल BIOLOGY VILLAGE पे। और आज हम स्टडी करने जा रहे हैं बहुत ही small and very important topic of that are related to climate change, environmental organisations, और जिसका नाम है Green Climate Fund. बहुत ही माइन्यूट सा टॉपिक है बट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, उससे बहुत सारी हमें इन्फॉर्मेशन मिलने जा रही है, जिसे हम बोलते हैं GCF, मतलब Green Climate Fund. अब देखते हैं क्या होता है ये, किस तरीके से अपना काम करता है, कौन-कौन से ऑर्गेनाइजेशन इससे एक्रीडेटेड है इन इंडिया में, उनके बारे में हम बात करेंगे और कुछ रिलेटेड इन्फॉर्मेशन। बहुत पाँच सात मिनट का लेक्चर है, देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर है ये। सबसे पहले हम बात करते हैं जो Green Climate Fund है वो उसका जो मसौदा, उसका जो एग्रीमेंट था वो कहाँ पे लिया है। सबसे पहले बात करते हैं कि जो 194 कंट्रीज थी UNFCCC, जिसे बोलते हैं United Nation Framework Convention on Climate Change, ठीक है, इसका एक एग्रीमेंट हुआ था कनकुन, जिसे CANCUN AGREEMENT के नाम से जानते हैं। कनकुन एक जगह है मैक्सिको में, और मैक्सिको कहाँ है गाइस? नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका की दूसरी दो बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीज हैं, उनका नाम क्या है? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और कनाडा। इसके बाद तीसरी कंट्री जो इंपॉर्टेंट है वो है मैक्सिको, ठीक है। वहाँ पे एग्रीमेंट हुआ था जो UNFCCC के जो भी मेंबर कंट्री थी उनके बीच में, ठीक है। और ये कब हुआ था? 2010 में, ध्यान रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उन्होंने क्या करा था, एक फाइनेंसिंग व्हीकल, एक ऐसा आइटम मतलब तैयार किया था, एक ऐसा मतलब फंड तैयार किया था जो फाइनेंशियल व्हीकल के लिए काम करता था। और उसका मेनली जो इम्पैक्ट था वो कहाँ पे था कि डेवलपिंग कंट्रीज जो हमारे जैसे इंडिया है, बांग्लादेश हुआ, पाकिस्तान हुआ, श्रीलंका, जो डेवलपिंग कंट्री एक तरह में कह सकते हैं गरीब कंट्री, बट कुछ डेवलपिंग कंट्री काफ़ी अमीर है जैसे कि चाइना और जापान, ठीक है। बट हम यहाँ पे स्पेशली उन डेवलपिंग कंट्री की बात रेफरेंस है कि जिस जैसे कि हमारे इंडिया, पाकिस्तान जो कंट्री गरीब हैं रियल में, बांग्लादेश, श्रीलंका, म्यांमार, भूटान, नेपाल, इन तरीके की बात कर रहे हैं, वियतनाम वगैरह, ठीक है। With in global climate architecture के पक्ष में, उसके रेस्पेक्ट में इन्होंने एक फंड तैयार किया था जिसका नाम उन्होंने रखा था GCF Green Climate Fund, ठीक है, CANCUN AGREEMENT में 2010 में। अब ये जो GCF था Green Climate Fund, serving as a financial mechanism of UNFCCC and Paris Agreement. देखिए क्लाइमेट चेंज की बात PARIS AGREEMENT में भी करी गई है और UNFCCC जो पार्टीज हैं वो भी इसी की बात करती हैं। और इसका हेडक्वार्टर बनाया गया Republic of Korea, very important, क्योंकि रिपब्लिक ऑफ कोरिया में इससे पहले आपने किसी भी एनवायरमेंटल रिलेटेड ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर या इसका पार्टिसिपेशन नहीं देखा था आपने। बट यहाँ पे जो GCF है Green Climate Fund, इसका हेडक्वार्टर कहाँ बनाया गया था? रिपब्लिक ऑफ कोरिया में, ठीक है। ये तो हम GCF की बात कर रहे हैं, कब बनाया गया, किस एग्रीमेंट में बनाया गया, किन लोगों ने बनाया, क्या काम है, हेडक्वार्टर कहाँ पे, क्या करता है, फाइनेंशियल मैकेनिज्म की तरह ये वर्क करता है। अब हम देखते हैं थोड़ा सा और इसका रेट की क्या रियल में एम क्या है। It aims to deliver the equal amounts of funding. जो डेवलप्ड कंट्रीज और कुछ डेवलपिंग कंट्रीज जो फंड देती हैं उन फंड को किस तरीके से इक्वल अमाउंट में डिस्ट्रीब्यूट करा जाए अमंग दी जो डेवलपिंग कंट्री है, रियली जो उन पर क्लाइमेट चेंज का बहुत ज़्यादा है, उससे वो अफेक्टेड है, बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है उनका, क्लाइमेट चेंज का, equal amount of funding to mitigate and adaptation while being guided by the convention principle and provisions. अब ऐसा नहीं, उनके कन्वेंशन जो है UNFCCC और PARIS AGREEMENT जो कन्वेंशन हैं उनके कुछ प्रिंसिपल्स हैं और उनके कुछ प्रोविजंस हैं, उन्हीं के तहत उस फंड को इक्वली उन गरीब कंट्री स्पेशली डेवलपिंग कंट्री में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाए। किस लिए? टू मिटिगेट एंड एडाप्टेशन, जो क्लाइमेट चेंज के जो इम्पैक्ट हैं उन्हें कम किया जा सके और उनके जो इम्पैक्ट है उनके साथ वहाँ की पॉपुलेशन अडॉप्ट कर ले रहने के लिए, ठीक है। It launch its initial resource mobile app. इनने पहला जो अपना काम एक्शन लिया था 2010 में, ये ऑलरेडी बनी थी, 2014 में, 2014 में इन्होंने फर्स्ट टाइम अपना मतलब एक्शन लिया, अपना काम किया था, रिसोर्स मोबिलाइजेशन मतलब अपना जो फंड ट्रांसफर किया था। And funds come mainly from the developed countries and also from sub developing countries. हमने बताया ना कि मोस्टली जो फंड कहाँ से आता है, डेवलप, जैसे यूके हुआ, ब्रिटेन, यूएसए, रसिया, इस तरह की कंट्री फंड करती है। कुछ डेवलपिंग कंट्री भी जैसे कि चाइना भी कर सकता है और जापान भी एक डेवलपिंग कंट्री मगर काफ़ी रिच कंट्री है ये, ठीक है। द फंड पे, ये इस फंड के जो रियल वो मतलब पे होता है वो कहाँ पे होता है, कहाँ पे अट्रैक्शन होता है, particular attention to needs of society. Society मतलब जो पब्लिक है उसकी क्या नीड्स हैं, जो इन कंट्रीज में क्लाइमेट चेंज का रियली बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है उस पब्लिक उसकी नीड्स की बात करता है। That are highly vulnerable. Vulnerable का मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा मतलब वो शिकार होती है क्लाइमेट चेंज के जो इम्पैक्ट्स हैं, जो निगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहे हैं उनके बहुत ज़्यादा मतलब ओपन टू अटैक। वनरेबल का मतलब ये होता है कि बहुत ज़्यादा मतलब vulnerable to the effect of climate change. जैसे कि आपका लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज LDCs ने नाम दिया, या स्मॉल आइलैंड डेवलपिंग स्टेट्स, या अफ्रीकन कंट्री, जैसे हम देखा होगा नामीबिया, केन्या, ये काफ़ी गरीब कंट्रीज हैं, इनमें भी इनके प्रोजेक्ट हैं। नेक्स्ट देखते हैं GCF aim to expand collective human action. इसका जो रियल एम है कि कलेक्टिव ह्यूमन एक्शन का मतलब कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं जहाँ पे जो पॉपुलेशन रह रही है वो उनका कलेक्टिव इम्पैक्ट ही मतलब वो अपना थोड़ा सा डोनेट करें और उस पैसे को हम जो डेवलपिंग कंट्री रियली जो ग्रे जो क्लाइमेट इम्पैक्ट से बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हो रही हैं उनके मतलब मिटिगेट किया जा सके वहाँ पर उस इम्पैक्ट को, और वहाँ के जो लोग हैं उनके लाइफ को थोड़ा सा इम्प्रूव किया जा सके। Collective human action to respond climate change, ठीक है। देखिए सब लोग जुड़ें और क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट थोड़ा सा रिस्पॉन्स करें in the form of donation. The fund aims to mobilise funding at scale to invest in low emission and climate resilient development on our home planet. Our home planet का मतलब हमारा जो प्लेनेट है अर्थ, इस पे इस तरीके से इस फंड को खर्च किया जाएगा कि लो इमिशन की बात करें, कम से कम कार्बन का उत्सर्जन हो या दूसरे जो भी हार्मफुल सबस्टेंसेस हैं like C F C, N two वगैरह, उनके कम से कम इमिशन हो, और जो क्लाइमेट की जो हमारा इन्वायरमेंट, हमारा जो डेवलपमेंट जो हो रहा है ना, उसे क्लाइमेट रेजिलिएंट डेवलपमेंट की बात करिए कि ऐसा डेवलपमेंट हो जो क्लाइमेट चेंज के जो इम्पैक्ट को काउंटर कर सके। डेवलपमेंट तो जरूरी है, बट वो ऐसा डेवलपमेंट हो जो क्लाइमेट चेंज के जो निगेटिव इम्पैक्ट है उन्हें आसानी से काउंटर कर सके, उनका कुछ ह्यूमन पॉपुलेशन पे कोई इम्पैक्ट ना पड़े।
ठीक है, अब देखिए GCF एलोकेट्स इट रिसोर्सेस, देखिए अपने जो रिसोर्सेज मतलब जो अपना फंड है वो उसे एलोकेट का मतलब डिस्ट्रीब्यूट करता है to low, to low emission and climate resilient projects. जो ऐसे प्रोजेक्ट चल रहे हैं जो क्लाइमेट की जो मतलब स्टेबिलिटी, रेजिलिएंट का मतलब होता है कि जो कोई चीज़ डिस्टर्ब हो रही ना उसे डिस्टर्ब ना होने दिया जाए, उसे डिस्टर्बेंस से बचाया जाए, मतलब एक तरीके की स्टेबिलिटी और रेजिस्टेंस की बात करता है। प्रोजेक्ट एंड प्रोग्राम्स, इन प्रोजेक्ट और प्रोग्राम जिस तरीके के, के ऑपरेटिंग हो रहे हैं पूरे अर्थ पे to mitigate the impact of climate change, उन्हें मिटिगेट उन प्रोजेक्ट प्रोग्राम्स को फंडिंग देने में स्पेशली इंटरेस्ट होता है। वो भी कहाँ पे चल रहे हैं, डेवलपिंग कंट्रीज में। इंडिया, अब इंडिया ने कैसा क्या किया, देखिए इंडिया ने फर्स्ट टाइम इसका यूटिलाइजेशन कहाँ पे किया GCF का। देखिए India has kicked off a 43 USD, मतलब यूनाइटेड स्टेट्स जो डॉलर होता है 43 मिलियन का एक प्रोजेक्ट इंडिया ने इसका मतलब यूज़ किया था to boost the climate resilience, climate मतलब को मिटिगेट करने के लिए। कहाँ पे आपने 3 कोस्टल स्टेट, स्पेशली ध्यान रखना इन तीन स्टेट में, Andhra Pradesh, Maharashtra and Orissa, in partnership with the UNDP. UNDP भी जैसे यूएनईपी पढ़ा था एनवायरमेंटल प्रोग्राम, इसी तरीके से यूएनडीपी है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसके साथ मिलकर इंडिया ने GCF के 43 मिलियन यूएसडी डॉलर को अपने तीन स्टेट में क्लाइमेट मिटिगेशन में <coughs> टेकअप किया था। द प्रोजेक्ट इस प्रोजेक्ट में इन्होंने क्या करा था, जो कम्युनिटीज हैं, जो लोग हैं वहाँ के, वो रिस्टोरिंग इस तरीके से काम करें कि अपने जो इनके इकोसिस्टम्स हैं वो रिस्टोर रहें। प्रमोट किया था क्लाइमेट रेजिलिएंट लिवलीहुड ऑप्शन, जैसे कि सस्टेनेबल फार्मिंग करी जाए, जो भी मतलब ऐसे हम एग्रीकल्चर करें कि हमारी जो स्टेबिलिटी है वो बढ़े और क्लाइमेट चेंज के इम्पैक्ट को हम काउंटर कर सकें। वो सभी एक्शन, चाहे वो एग्रीकल्चर क्यों, चाहे वो इंडस्ट्री क्यों, चाहे वो हमारे डेली लाइफ से रिलेटेड कहीं पे भी हो, हम उन्हीं को मतलब लें। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करी थी, इंक्लूडिंग द लोकल यूथ इसमें इन्वॉल्व करे थे, will be trained to work with scientists in monitoring ecosystem health and coastal ecology. Especially coastal state लिए तो कोस्टल इकोलॉजी की बात कर रहे हैं, ठीक है, उन्होंने इसमें यूथ का भी इन्वॉल्व किया था। आगे देखते हैं क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। Very simply it helps in developing country. सबसे मेन बात ध्यान रखना है कि GCF जो है एक डेवलप्ड कंट्री और कुछ सिलेक्टेड डेवलपिंग कंट्री के थ्रू दिया जाने वाला फंड या पैसा है और उसका इस्तेमाल किया जाता है क्लाइमेट इम्पैक्ट के मिटिगेशन में, स्पेशली जो लिस्ट डेवलपिंग कंट्रीज है, जैसे हमने बताया ना साउथ एशिया की जो कंट्री है स्पेशली उन कंट्रीज़ की बात कर रहा है, और कुछ अफ्रीकन कंट्री बहुत ज़्यादा हैं। Limit and reduce their green house, उसमें क्या है, ग्रीन हाउस गैस का कम से कम मतलब उत्सर्जन हो, टू अडाप्ट क्लाइमेट। इन तीन बातों बात कर रहे हैं हम लोग कि डेवलपिंग कंट्रीज़ में ग्रीन हाउस का कम से कम एमिशन हो और क्लाइमेट चेंज को अडाप्ट करें। अडाप्ट का मतलब हुआ कि उस लेवल क्लाइमेट चेंज हो जो हम उसे टॉलरेट कर पाएँ, उससे हमारा ह्यूमन लाइफ को कोई किसी तरीके के उनके सर्वाइवल पे कोई अटैक ना हो।
अच्छा, दूसरा है कि it seek to promote a paradigm shift, मतलब एक कंप्लीट चेंज चाहता है। ये जो फंड है ये इस तरीके से अपना डोनेट करना चाहता है कि इस तरीके से कुछ काम करना चाहता है, पूरी शिफ्ट हो जाए। किस साइड में कह रहा है कि लो इमिशन, कम से कम उत्सर्जन हो कार्बन या कार्बन जैसे कुछ जो हार्मफुल सब्सटेंस उनका। दूसरा क्लाइमेट रेजिलेंट डेवलपमेंट, और ऐसा डेवलपमेंट करें जो क्लाइमेट चेंज को कहीं से भी प्रभावित ना हो, जो क्लाइमेट चेंज हो रही है ना वो कम से कम रहे और डेवलपमेंट भी होता रहे। Taking into account the needs of nations that are particularly vulnerable to climate change impact, especially उन ये भी काम कहाँ पे करा जाए, उन नेशंस में, उन कंट्रीज में जो कि क्लाइमेट चेंज के लिए सबसे ज़्यादा मतलब उन पर इम्पैक्टेड होते हैं कि थोड़ा सा क्लाइमेट चेंज हुआ उन कंट्री में, जैसे कि हमारा अगर इंडिया में कुछ होता है तो हमारे जो कोस्टल स्टेट्स होते हैं वो ज़्यादा इफेक्टेड होते हैं, ना कि जो लैंड लॉक स्टेट होते हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश है हमारा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, मध्य प्रदेश है कहीं नहीं, बिहार में कोई प्रॉब्लम नहीं, मगर बंगाल, उड़ीसा, कोलकाता, गुजरात, इनमें काफ़ी प्रॉब्लम्स होगी। कोस्टल स्टेट की बात करते हैं इसमें। अच्छा, it is only stand alone multilateral financial entity है ये। मल्टीलेटरल का मतलब इसके कई सारे प्रोजेक्ट होते हैं, बहुत सारी कंट्रीज में इन्वॉल्व हैं। वो सोल मैंडेट क्या है इसका, main aim to serve UNFC. UNFC जो कर रहा है दुनिया में, यूनाइटेड नेशन जो फ्रेमवर्क हमारा क्लाइमेट चेंज के अगेंस्ट बना है प्लेटफॉर्म है, उसका जो मतलब रियल मैंडेट, उनका जो मकसद है UNFCCC का, उसे इम्प्लीमेंट करना। ठीक है गाइस। इसके बाद बात करते हैं कि GCF एक्टिविटीज आर अलाइन, इसकी जो जितनी भी एक्टिविटीज होती हैं वो just priority of developing country को प्रायोरिटी देती है as compare to developed countries, क्योंकि डेवलप्ड कंट्री को प्रॉब्लम नहीं है फंड की, उनके पास तो फंड है। Its fund is establish direct access. अच्छा, दूसरी बात ये इंपॉर्टेंट है कि इसमें कोई फंड को लेने के लिए हमें कोई थर्ड पार्टी की जरूरत नहीं होती, हम डायरेक्ट इस फंड को एसेस कर सकते हैं भाई, सब organisation can receive fund directly, ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। अच्छा, इसकी जो मदद होती है, जो फंड होता है वो किस तरीके से होता है, ग्रांट की फॉर्म में हो सकता है, लोन भी दे सकते हैं, लोन मतलब बहुत ही माइनर पे है कि जितना दिया उतना ही रिटर्न कर दो। दूसरा इक्विटी एंड गारंटी, गारंटी भी दे सकते हैं, इक्विटी भी दे सकते हैं, कई तरीके के मतलब ये सब चार बातें जो हैं इनका ये कहीं ना कहीं हेल्प का तरीका है, ग्रांट की फॉर्म में, लोन की फॉर्म में, इक्विटी की फॉर्म में एंड गारंटी की फॉर्म में। अब इंडिया में देखते हैं कौन से ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जो इस फंड का इस्तेमाल करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट आपने देखा होगा नाबार्ड, जो एग्रीकल्चर जो लोग BSc MSc करते हैं उनके लिए ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी काम करता है उन्हें एम्प्लॉयमेंट देने के लिए। जैसे इसका मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो नाबार्ड की हम बात करते हैं, इसका मतलब होता है national bank of agriculture and rural development, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में गाइस, और ये 1982 को इसका स्थापना हुई थी इंडिया में। और it is the first entity, entity का मतलब एक body from India to be accredited. एक तो होता नहीं आजकल सुन रहे नैक ने इस यूनिवर्सिटी को एक्रीडिटेट कर दिया, ये ग्रेड दिया, ये प्लस ग्रेड दिया, इसी तरीके से जो जीएफसी है उसने सबसे पहले नाबार्ड को एक्रीडिटेट किया। एक्रीडिटेट का मतलब इसे सेलेक्ट कर लिया, डायरेक्ट फंडिंग करेगी इसे, ठीक है, डी आई के डी ए ई क्यू फार्म में। अब इनके बीच जो एक मसौदा जिसे कहना चाहिए, एक समझौता हुआ, साइनिंग ऑफ ए एम मतलब एक्रीडेशन मास्टर एग्रीमेंट बिटवीन किसके बीच, GCF के बीच और नाबार्ड के बीच। वो पहला मतलब इसेंशियल स्टेप है for accessing the GCF resources, कि हम उसमें जो फंड है उसे हम कैसे करके इंडिया में मतलब उसे इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके लिए हमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है GCF का रोल प्ले का क्या है। GCF बहुत इंपॉर्टेंट अपना जो फंड है थ्रू नाबार्ड के थ्रू इंडिया में देता है, और नाबार्ड फिर यहाँ पे जो है प्रोग्राम चलाता है to mitigate climate change as well as employment, specially जो एग्रीकल्चर के जो स्टूडेंट्स होते हैं, स्पेशली जो मास्टर्स एंड ग्रेजुएट होते हैं, उन्हें नाबार्ड बहुत अच्छे फंड देता है टू सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के लिए। तो इस तरीके देखिए ये जो फंड आता है नाबार्ड का, ये कहाँ से आता है आपको क्लियर होगा, Green Climate Fund है ये, ठीक है। उसके बाद अब इंडिया ने नाबार्ड के अलावा फाइव दूसरी एंटिटी भी क्रिएट कर रखी है, उसमें नाबार्ड एक है, चार और आ सकते हैं, कहने का मतलब टोटल फाइव है। इसमें दो गवर्नमेंट सेक्टर की जैसे नाबार्ड और स्मॉल इंडस्ट्री डेवलपमेंट बैंक बनाई है इन्होंने सिडबी करके, और तीन प्राइवेट सेक्टर्स हैं जिसमें क्या येस बैंक आपका, I D F C, H D F C नहीं, I D F C and I L and F S environmental services. ये पांच एंटिटी ऐसी हैं जो डायरेक्टली जो UNFC का फंड है GCF के थ्रू वो टेकअप कर सकते हैं और उनसे बहुत सारे प्रोग्राम्स और पॉलिसी जो कि इंडिया किसी डेवलपिंग कंट्री में चलेंगे to mitigate the impact of climate change, उसमें उस पैसे को, उस फंड को लगाया जा सकता है, जिससे कि वहाँ के लोगों की लाइफ स्टैंडर्ड सुधरे और उनके लिए जो क्लाइमेट चेंज से जो उन्हें प्रभावित होते हैं उन्हें उनके दोबारा मतलब एस्टेब्लिशमेंट में वो काम आ सके। तो गाइज आपने देखा GCF एक यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क जो कॉन्फ्रेंस कन्वेंशन है और PARIS AGREEMENT के जो मेंबर्स कंट्री हैं उनके द्वारा दिया जाने वाला एक कलेक्टिव फंड है, और वो GCF फंड जो होता है उसके थ्रू वो डिफरेंट जो बहुत ही लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज हैं वहाँ जो क्लाइमेट चेंज के जो प्रोग्राम चल रहे हैं उन्हें प्रमोट करने के लिए, उन्हें और बेहतर बनाने के लिए, जिससे वहाँ के जो पब्लिक कंसर्न है उन पर जो क्लाइमेट इम्पैक्ट पड़ रहे हैं उन्हें अच्छा बनाया जा सके। तो इसमें जो इंपॉर्टेंट बातें हैं कि कब बनाया था, किस एग्रीमेंट में GCF कॉन्सेप्ट आया, तो वो कौन कौन एग्रीमेंट में देखें सही बट क्या है इसका, CANCUN AGREEMENT जो कि मैक्सिको में हुआ था 2012 में, और ये दोनों पार्टी आपका PARIS AGREEMENT और UNFCCC का एक फाइनेंशियल मैकेनिज्म है, एक फाइनेंशियल व्हीकल के फॉर्म में करता है, स्पेशली जो उन कंट्री में करता है जो कि लीस्ट डेवलपिंग कंट्रीज होती है, specially South Asian country and some African countries. Specially इसका जो हेडक्वार्टर है वो रिपब्लिक ऑफ कोरिया में है, और ये क्लाइमेट चेंज के फॉर्म में जो उससे जो इम्पैक्ट होता है जो ह्यूमन पॉपुलेशन पे, उनके ऊपर जो उनके बेहतरी के लिए जो प्रोग्राम चलाए जाते हैं उन्हें इम्प्रूवमेंट करने के काम में लिया जाता है। ठीक है, इस कोई अगर प्रॉब्लम हो, इंडिया में इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, हमने जो लिया कि आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा में एक प्रोग्राम इंडिया ने चलाया था 43 मिलियन यूएस डॉलर का, ठीक है, और उसमें उसके साथ पार्टनर कौन था, यूएनडीपी। तो गाइस इसका आप इन्फॉर्मेशन मिलेगा, सबसे इंपॉर्टेंट इसके बारे में ध्यान रखें कि इसका हेडक्वार्टर कब है, कब किस कंट्री में, दूसरा ये कब बनी थी और किस पार्टीज़ का मतलब इसकी अथॉरिटीज़ बॉडी कौन है, तो आपका PARIS AGREEMENT की जो कंट्रीज हैं वो हैं, दूसरा आपका UNFCCC के लोग इसे फंड करते हैं। इसमें डेवलप्ड कंट्री और कुछ फ्यू डेवलपिंग कंट्री से फंड मिलता है और यूज होता है लीस्ट डेवलपिंग कंट्री में टू रिड्यूस या to mitigate the impact of climate change on their population. Thank you very much guys.